ipl 2024 का कारवां वानखेड़े स्टेडियम से उठकर अब एम चिन्नास्वामी स्टेडियम पर आ चुका है, जहां पर RCB के सामने सनराइजर हैदराबाद टीम होगी। इन दोनों की स्थितियां, परिस्थितियां ipl 2024 में बिल्कुल ही विपरीत है। जहां पर सनराइजर हैदराबाद एक वेल बैलेंस टीम दिख रही है, जहां पर सनराइजर हैदराबाद ipl 2024 की टाइटल जीतने की उम्मीदवार दिख रही है, जहां पर सनराइजर हैदराबाद के पास एक कुशल, एक बेहतरीन और एक वर्ल्ड कप विजेता कप्तान है, जहां पर सनराइजर हैदराबाद के पास वर्ल्ड का सबसे बेहतरीन स्पिन खेलने वाला बल्लेबाज है, जहां पर सनराइजर हैदराबाद के पास एक बेहतरीन, एक सुदृढ़, एक मजबूत पेस अटैक है। तो वहीं अगर हम RCB टीम की बात करें तो उनके पास वर्ल्ड की सबसे घटिया पेस अटैक है, वर्ल्ड का बहुत ही साधारण कप्तान है। वहीं अगर बात करें तो बहुत ही एक साधारण सी बल्लेबाजी लाइनअप है और पॉइंट्स टेबल में वो आखिरी स्थान पर है। तो दोनों टीमों की स्थितियां, परिस्थितियां बिल्कुल ही विपरीत है। एक आसमान पर है तो एक जमीन पर अपना कहीं स्थान ढूंढने में भटक रहा है। और अपने इस रिपोर्ट में हम भैया RCB वर्सेस एसआरएच के इस मुकाबले की समीक्षा करने वाले हैं। ये देखने, ये सोचने, ये समझने और ये परखने की कोशिश करने वाले हैं कि गुरु इस मुकाबले में किसका पलड़ा किसके ऊपर भारी होने वाला है। ये बाजी RCB अपने होम ग्राउंड पर मारेगी और ipl 2024 में वापसी करती हुई दिखेगी, या फिर हैदराबाद अपने जीत के मोमेंटम को आगे बढ़ाते हुए दिखेगी। इन सभी बातों पर हम चर्चा करेंगे, दोनों टीमों का टीम न्यूज देखेंगे, Playing 11 देखेंगे, उसके अलावा Pitch Report पर भी चर्चा करेंगे और अंत में जाते जाते आपको हम बताने का प्रयास करेंगे कि इस एम चिन्नास्वामी स्टेडियम पर किसके जीतने के कितने प्रतिशत चांसेस हैं। तो वीडियो में आप अंत तक बने रहिएगा, आपको सभी सवालों का जवाब मिल जाएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी व्यूअर्स से यही आग्रह है, यही अनुरोध है कि अगर आपको हमारे अपडेट्स पसंद आते हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, हाँ फेसबुक पेज पे अगर आप वीडियो देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट दाग दीजिएगा कि RCB वर्सेस एसआरएच के बीच होने वाले इस महामुकाबले का विजेता कौन होने वाला है। सबसे पहले हेड टू हेड एनकाउंटर पर नजर डाल लेते हैं, यानी कि जब भी ipl के इतिहास में ये दोनों टीमें आमने सामने आई हैं तो कौन किसके ऊपर भारी रहा है। यहां पर RCB 10 बार जीती है मुकाबला तो 12 बार सनराइजर हैदराबाद। पलड़ा किसका भारी है? हैदराबाद का। हेड टू हेड एनकाउंटर को देखें, बहुत ज्यादा ये मायने नहीं रखेगा क्योंकि RCB भी हैदराबाद को जान, हारना हराना जानती है और हैदराबाद भी RCB को हराना जानती है। तो मनोवैज्ञानिक तौर पे ऐसा जो कहते हैं कि पलड़ा इनका भारी है पहले मुकाबला शुरू होने से, क्योंकि पहले ये जी टीम ज्यादा हराना जानती है, लेकिन यहां पर ऐसा कुछ भी सिनारियो नहीं है, ऐसा कुछ भी केस नहीं है, दोनों बराबरी पर हैं। तो आइए अब RCB की Playing 11 पर नजर डाल लेते हैं। अगर हम टीम न्यूज की बात करें तो एक चेंज इस टीम में जो जरूरी है, जो आवश्यक है, जो अनिवार्य है और जिसकी दरकार है, वो गुरु ग्लेन मैक्सवेल को बाहर बैठाना, उनको मेंटल स्पेस देना, उनको भैया कॉन्फिडेंस में लाना और अपने जो उनकी शक्तियां हैं याद दिलाना है। वो सिर्फ और सिर्फ इसी का, वो सिर्फ और सिर्फ ऐसे ही दिलाया जा सकता है कि उनको गेम से कुछ दिनों के लिए बाहर रखा जाए, उनको एंजॉय करने दिया जाए, फिर वो धीरे-धीरे कॉन्फिडेंस रिगेन करेंगे। फिर जब दो मुकाबलों बाद आप उनको खिलाएंगे तो अलग मैक्सवेल दिखेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं। उनसे आप पल्ला, पल्ला नहीं झाड़ना है, जैसे पहले गलतियां RCB कर चुकी है। अगर तीन चार मुकाबले कोई दिग्गज खिलाड़ी नहीं चलता है तो वो छोड़ देते हैं उनको, ऐसा कुछ नहीं करना। मैक्सवेल को अपने साथ रखना है। हाँ, आप थोड़े दिनों के लिए उनको रेस्ट दीजिए, उनको एंजॉय करने दीजिए लाइफ का कॉन्फिडेंस वो जब गेन कर लेंगे, अपनी शक्तियों को याद कर लेंगे, तो फिर अलग मैक्सवेल आपको दिखने वाले हैं। तो मैक्सवेल को बाहर बैठाना पड़ेगा, एक परिवर्तन उनके जगह टॉम करन को लाना होगा। टॉम करन को लाने से क्या होगा कि डेथ ओवर्स की गेंदबाजी जो कमजोर, जो भयावह और जो काफी ही मतलब उसका स्थिति परिस्थिति काफी दयनीय दिख रही है, वो थोड़ी सी अच्छी हो सकती है, क्योंकि टॉम करन क्या है, डेथ ओवर स्पेशलिस्ट है, उनके पास कटर्स है, यॉर्कर्स है और इसी के लिए वो इंग्लैंड टीम में खेलते भी थे जब खेलते थे। तो उनको लाइए, अगर आपके स्क्वाड में है, आपने रखा हुआ है तो अभी उनकी जरूरत है आपको। यहां पर डुप्लेसिस विराट ओपन करेंगे, Will Jacks number तीन, पाटीदार चार, महिपाल लोमरोड पांच, अनुज रावत छह, उसके अलावा सात पर कार्तिक, आठ पे टॉम करन, नौ पे टॉपली, दस पे आकाशदीप, ग्यारह पे सिराज, बारह पे कर्ण शर्मा। हाँ, आपको इंपैक्ट प्लेयर सब्स्टिट्यूट में अब विजय कुमार वैश्य को बाहर करना होगा, मयंक डागर को बाहर करना होगा, कर्ण शर्मा को लाना होगा, क्योंकि आपके बॉलिंग विभाग में एक ही ऑप्शन है जो कि विकेट टेकिंग ऑप्शन है, वो है कर्ण शर्मा। पिटने दीजिए यार, चालीस रन पैंतालीस रन खाने दीजिए, उनको दिक्कत नहीं है उससे एम चिन्नास्वामी की पिच पे। लेकिन अगर आपको वो मिडिल ओवर में दो से तीन विकेट दे देते हैं, दो विकेट भी दे देते हैं, तो आपके लिए बहुत अच्छा कार्य करके चले जाएंगे। अगर हम सनराइजर हैदराबाद के Playing 12 की बात करें तो यहां न तब्दीली की जरूरत है, न बदलाव की जरूरत है, अपने स्ट्रेंथ पर स्टिक करने की जरूरत है, विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ कैरी ऑन करने की जरूरत है। बात करें अगर इनके ओपनर ओपनिंग बल्लेबाज की तो ट्रेविस हेड, अभिषेक शर्मा, मार्करम तीन, चार पे नीतीश रेड्डी, पांच पे क्लासेन, छह पे अब्दुल समद, सात पे शाहबाज अहमद, आठ पे कमिंस, नौ पे भुवनेश्वर कुमार, दस पे उनादकट, ग्यारह पे मार्कंडे, बारह पे नटराजन। इनका Playing 12 बिल्कुल ही फिक्स हो चुका है। अब ये ना इससे भटकने वाले हैं न डगमगाने वाले हैं, क्योंकि भैया अभिषेक शर्मा बतौर ओपनर अच्छा खेल रहे हैं, जिस कारण से मार्करम नंबर तीन पर आ जा रहे हैं और इनको फ्लेक्सिबिलिटी मिल जा रही है कि क्लासेन को जरूरत पड़ने पर चार और क्लासेन को जरूरत पड़ने पर पांच छह भी भेज सकते हैं, क्योंकि इनके पास शाहबाज अहमद है जो ऊपर खेल सकते हैं, इनके पास नीतीश रेड्डी है जो ऊपर खेल सकते हैं। तो फ्लेक्सिबिलिटी है इनके पास कि क्लासेन का बेहतर ढंग से प्रयोग हो सकता है। और भैया ये अब Playing 12 जल्दी चेंज नहीं होने वाली जब तक कोई इंजरी कंसर्न ना उठ खड़ा हो।
Pitch report की अगर हम बात करें तो मुकाबला एम चिन्नास्वामी स्टेडियम पर होने वाला है और आपको पता है कि बहुत कुछ बताने की जरूरत नहीं है। यहां पर अगर आप 200 से कम बनाते हो टारगेट तो वो आसानी से चेंज हो सकता है, तो 200 प्लस रखना है और उसके बाद चीजों को स्ट्रेटजी वाइज चलाना है, तभी जाकर आप मुकाबला यहां पर जीतोगे। जो बल्लेबाज यहां पर अपने आप को समय देगा वो खूब सारे रन बनाने वाले हैं। कुछ पिछले स्कोर कार्ड यहां पर देख लेते हैं, एक सौ इक्यासी, एक सौ बयासी, एक सौ छिहत्तर, एक सौ संतानवे, दो सौ, और ये सूरत हाल है पूरा एम चिन्नास्वामी पिच का। अब आ जाते हैं कि भैया Pitch Report तो हमने देख ली, Playing 11 देख लिया, तो आखिरकार ऑन द पेपर मजबूत कौन सी टीम है? तो देखिए सनराइजर हैदराबाद जो टीम है वो कॉन्फिडेंस से लबरेज है, उसके पास एक कुशल कप्तान, वो विनिंग मोमेंटम के साथ इस मुकाबले में आ रहा है। उससे भी बड़ी बात और खास बात कि हैदराबाद के पास क्लासेन है, हैदराबाद के पास मैन इन फॉर्म अभिषेक शर्मा है, हैदराबाद के पास ट्रेविस हेड है, हैदराबाद के पास युवा सनसनी नीतीश रेड्डी है, हैदराबाद के पास पैट कमिंस हैं, भुवनेश्वर कुमार हैं, टी नटराजन हैं, वहीं स्पिन गेंदबाजी में विकेट टेकिंग ऑप्शन के रूप में मयंक मार्कंडे हैं। तो हैदराबाद के पास एक दो खिलाड़ी नहीं है जिसके ऊपर निर्भरता है। मार्क्रम ना चले तो क्लासेन, क्लासेन ना चले तो अभिषेक, अभिषेक ना चले तो ट्रेविस, ट्रेविस भी ना चले तो भैया जो शाहबाज हैं, पैट कमिंस हैं, अब्दुल समद हैं, नीतीश रेड्डी हैं, ये मिलकर चल जाते हैं। तो चीजें थोड़ी सी हैदराबाद के लिए अच्छी दिख रही हैं। हैदराबाद ऑन द पेपर काफी मजबूत दिख रहा है, चाहे हम पेस डिपार्टमेंट उठाकर देख लें, चाहे स्पिन विभाग उठाकर देख लें, चाहे बैटिंग ऑर्डर उठाकर देख लें, बहुत ज्यादा जमीन आसमान का अंतर दिख रहा है। कॉन्फिडेंस की भी बात करें, विनिंग मोमेंटम की बात करें तो वो भी हैदराबाद के साथ है। तो चीजें हैदराबाद के पक्ष में दिख रही हैं, जिस कारण से ऑन द पेपर यही कहा जा सकता है कि हैदराबाद के जीतने का चांस ज्यादा है, पलड़ा हैदराबाद का भारी है और यहां पर 70% हैदराबाद ये मुकाबला जीतेगा, 30% आप दे सकते हैं कि RCB अगर कोहली बहुत अच्छा पारी खेल दें, अकेले दम की बात है यहां पर, डुप्लेसिस बहुत बेहतरीन खेल दें, अकेले दम पर कार्तिक आकर फिनिशिंग एबिलिटी, फिनिशिंग टच दे दें बेहतरीन, तो RCB जीतेगा, अन्यथा बहुत कुछ नहीं है। यहां कंबाइंड एफर्ट की कमी दिखती है, इस वजह से 70 हैदराबाद, 30% RCB. कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर दाग दीजिएगा कि आपके हिसाब से आज के मुकाबले की विजेता टीम कौन होने वाली है। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।